हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? Hope all of you are fine. Welcome to the YouTube channel of Logic Gates. आज के लेक्चर में हम Matrices and Determinants के टॉपिक को थोड़ा और आगे लेके जाएँगे और पढ़ेंगे ADJOINT OF A MATRIX क्या होता है और INVERSE कैसे हम निकाल सकते हैं ADJOINT और determinant के कॉन्सेप्ट को यूज करके। लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले I request you all to subscribe to my YouTube channel if you have not subscribed yet. Also don't forget to like, comment and share this video. So without further delaying the lecture, let's directly talk about the definition of the ADJOINT. ADJOINT of a matrix होता क्या है? ADJOINT of a matrix is the transpose of the cofactor matrix. इसका मतलब क्या होता है? अगर आपको किसी भी मैट्रिक्स का ADJOINT निकालना है, आप सबसे पहले उसके कोफैक्टर्स को निकालोगे। कोफैक्टर जैसे ही आपने सारे निकाल लिए, आप उन कोफैक्टर्स की एक मैट्रिक्स बनाते हो और उस कोफैक्टर मैट्रिक्स को आप ट्रांसपोज करते हो, तो वो क्या बन जाता है? वो उस गिवन मैट्रिक्स का ADJOINT बन जाता है। ये एक लेमन लैंग्वेज में मैंने एक डेफिनेशन यहाँ पे लिखी हुई है। अब अगर हम थोड़ी सी टेक्निकल डेफिनेशन की बात करेंगे, ADJOINT of a matrix A is equal to A I J, जिसका ऑर्डर आ रहा है एन क्रॉस एन। हमें पता है कि मैट्रिक्स को हम इस फॉर्म में भी क्या कर सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब अगर हमें ADJOINT निकालना होगा तो हम, हमें इस मैट्रिक्स का क्या करना पड़ेगा, transpose of the matrix A I J. यहाँ पे ए आई जे कैपिटल में आ रहा है, मींस ये किसकी बात हो रही है, कैपिटल में हम किन को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, कोफैक्टर्स को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। ठीक है, डिनोशन में हमने देखा था कोफैक्टर को हम कैपिटल ए आई जे से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले आप मैट्रिक्स लोगे, उसके कोफैक्टर्स को निकालोगे, कोफैक्टर निकालने के बाद उसका आप एक मैट्रिक्स बनाओगे, उस मैट्रिक्स का आप क्या करोगे, ट्रांसपोज करोगे, वो क्या बन जाएगा, वो गिवन ADJOINT आपका निकल के आ जाएगा उस पर्टिकुलर मैट्रिक्स का। ADJOINT को डिनोट करने के लिए हम ए डी जे का इस्तेमाल करते हैं और ब्रैकेट में लिखते हैं उस मैट्रिक्स का नाम जिसका आपको ADJOINT निकालना है। ठीक है, तो ए डी जे ऑफ ए यहाँ पे हम क्या करेंगे, लिखेंगे। क्लियर? यहाँ पे इसको अगर हम एक और तरीके से भी अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें तो क्या आ रहा है, सपोज अगर हमारे पास एक मैट्रिक्स आ रहा है जिसमें एलिमेंट्स है A one one, A one two, A two one, A two two, these are the order of the elements. Okay, ये हमने ऑलरेडी सीखा हुआ है। अब हम क्या करेंगे, ADJOINT ऑफ ए अगर आपको निकालना होगा तो आप क्या करोगे, आप करोगे ट्रांसपोज ऑफ ये क्या है? This is the cofactor matrix है ना? ये क्या? बिकॉज़ कैपिटल से हम कोफैक्टर्स को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। हम क्या निकालेंगे? हर एक एलिमेंट का कोफैक्टर निकालेंगे, उन कोफैक्टर्स को यहाँ पे लिखेंगे और इसी कोफैक्टर मैट्रिक्स को हम क्या करेंगे? ट्रांसपोज करेंगे। ट्रांसपोज करने का मतलब हो गया रोज को क्या बनाएँगे? कॉलम और कॉलम्स को बनाएँगे रो। ये हो गया रो, इसको क्या बनाएँगे? कॉलम बनाएँगे, पहला कॉलम बनाएँगे। ये हो गया यहाँ पे दूसरा रो, इसको क्या बनाएँगे? दूसरा कॉलम बनाएँगे। बात समझ में आ रही है? तो ये जो यहाँ से लास्ट पे हमें रिज़ल्ट मिला ना this is called the adjoint of the given matrix. अभी भी अगर कोई डाउट है डोंट वरी, एग्ज़ाम्पल करेंगे, आपको चीज़ें समझ में आ जाएगी अच्छे तरीके से। बात करते हैं एग्ज़ाम्पल के बारे में। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं एक मैट्रिक्स ले रहा हूँ। Suppose the matrix is name of the matrix is again मैं बार बार ए ही ले रहा हूँ, ठीक है। सपोज़ यहाँ पे हम इस मैट्रिक्स का नाम रखेंगे ए और मैट्रिक्स में एलिमेंट्स आ रहे हैं minus seven, eight, minus four और नाइन। ओके, ये तो ए में मैट्रिक्स ए मैट्रिक्स में एलिमेंट्स आ रहे हैं। नाउ सबसे पहले हमें पता है हमें कोफैक्टर की मैट्रिक्स बनानी है। Cofactor that means cofactor matrix बनाने के लिए हमें कोफैक्टर निकालने पड़ेंगे। कोफैक्टर निकालने से पहले हमें क्या चाहिए? माइनर्स चाहिए। तब जाके हम क्या कर सकते हैं? कोफैक्टर्स को निकाल सकते हैं। बिकॉज़ कोफैक्टर में जो फॉर्मूला यूज़ होती है उसमें माइनर कहीं ना कहीं पे क्या हो जाता है? यूज़ हो जाता है। तो दैट इज़ वाई कोफैक्टर को निकालने से पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा? माइनर निकालना पड़ेगा। माइनर अगर हम इस एलिमेंट का निकालेंगे, ये है ना माइनर ए वन वन, ठीक है, minor of A one one, ये ए वन वन वाला एलिमेंट आ रहा है। अगर हमें इसका माइनर निकालना होगा, हम क्या करेंगे? डेफिनेशन क्या है? उस पर्टिकुलर रो और उस पर्टिकुलर कॉलम को डिलीट करो, जो भी वहाँ पे बच जाएगा that's called the minor of A one one, है ना। सिमिलरली अगर आप करोगे यहाँ पे, ये मैंने प्रीवियस लेक्चर में भी आपको समझाया हुआ है। अब अगर आप देखोगे minor of A one two, A one two ये वाला एलिमेंट आ रहा है ना, जिस भी रो एंड कॉलम में ये वाला एलिमेंट आ रहा है उसको हम क्या करेंगे? डिलीट करेंगे। ये वाला रो डिलीट हो जाए और ये वाला कॉलम भी क्या हो जाएगा? डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पे पेंडिंग क्या रह जाता है, बच क्या रहा है? फोर। तो ये इसका क्या बन जाएगा? माइनर बन जाएगा। ओके, सिमिलर पैटर्न पे आप क्या कर सकते हो, अगर आप A two one, A two one का इस वाले एलिमेंट का माइनर निकालोगे तो आप क्या करोगे, इस पर्टिकुलर रो और इस पर्टिकुलर कॉलम को डिलीट करोगे तो वहाँ पे क्या बचेगा? एट बचेगा। तो minor of A two one क्या आ रहा है? एट आ रहा है, ठीक है। सिमिलर पैटर्न पे अगर आप ए टू टू का माइनर निकालोगे, ए टू टू कौन सा वाला एलिमेंट, ये वाला एलिमेंट, अगर आप इसका माइनर निकालोगे तो वो क्या होगा, इस पर्टिकुलर रो और इस पर्टिकुलर कॉलम को क्या करेंगे, डिलीट करेंगे। तो यहाँ पे आ, क्या आ रहा है, सेवन। सो ए टू टू का जो माइनर है that turns out to be minus seven. ये तो हमने माइनर्स निकाल लिए। माइनर्स निकालने के बाद अब हमें क्या निकालना होगा, अब हमें कोफैक्टर्स निकालने होंगे, ठीक है। कोफैक्टर कैसे निकाल सकते हैं? कोफैक्टर अगर हमें किसी भी एलिमेंट का निकालना होगा, हम इसको इस तरीके से फॉर्मूला से रिप्रेजेंट करते हैं। फॉर्मूला क्या है? A I J is equal to minus one Minus one raised power क्या आ रहा है? रेज्ड पावर आ रहा है आई प्लस जे ये एक फॉर्मूला है को फैक्टर को निकालने के लिए। आप लिखते हो raised power i plus j और इनटू आप क्या करते हो? इनटू आप करते हो m i j where m i j is the minor of the given element जो भी होगा, जिस भी एलिमेंट की हम बात कर रहे होंगे। ठीक है? तो सपोज़ अगर हमें यहाँ पे माइनर निकालना है किसका? ए वन वन का। तो ए वन वन का जो माइनर है, उसको हम रिप्रेजेंट सॉरी को फैक्टर अगर हम निकालेंगे, उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे ए वन वन से, ठीक है? ए वन वन से <clears throat> ओके क्योंकि एलिमेंट का ऑर्डर क्या आ रहा है? One one that is why हम को फैक्टर में भी क्या लेंगे? वन वन लेंगे। और कैपिटल से हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे in order to denote in order to mark that it is the cofactor okay यहाँ पे क्या आ जाएगा? यहाँ पे माइनस वन फॉर्मूला में एज इट इज आ जाएगा। Minus one as it is लिखेंगे और रेज्ड पावर क्या आ जाएगा? आई प्लस जे अब आप देखोगे यहाँ पे आई का वैल्यू क्या आ रहा है? आई का वैल्यू आ रहा है वन और जे का भी वैल्यू क्या आ रहा है वन तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? आई और जे का वैल्यू क्या आ जाएगा? वन और वन आ जाएगा। तो आई के बदले भी वन और जे के बदले के भी क्या लिखेंगे? वन लिखेंगे। और इनटू क्या लिखेंगे? M I J M I J I और जे का वैल्यू यहाँ पे क्या आ रहा है? वन वन ठीक है? तो यहाँ पे भी एम और आई और जे का वैल्यू हम क्या लिखेंगे? वन वन लिखेंगे। तो अगर आप इसको थोड़ा और कैलकुलेट करोगे तो क्या आ जाएगा? ए वन वन का जो वैल्यू आ जाएगा, वो क्या आ जाएगा? That will be equal to minus one minus one raised power क्या आ रहा है? One plus one one plus one कितना बनेगा? टू बनेगा। और इनटू क्या आ जाएगा? एम वन वन यानी कि minor of A one one ठीक है? Minor of A one one ठीक है? तो वो किसके बराबर आ रहा है? नाइन के बराबर आ रहा है। That means M one one के बदले में यहाँ पे क्या लिखूँगा? नाइन लिखूँगा, ठीक है? इसको आप ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, जो एम वन वन है ना एम वन वन का वैल्यू क्या आ रहा है? नाइन ठीक है? क्यों? क्योंकि minor of A one one minor को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? एम से रिप्रेजेंट करते हैं, और हम वन वन का माइनर निकाल रहे हैं दैट इज़ वाई हम यहाँ पे भी क्या लिखेंगे? एम वन वन लिखेंगे। सिमिलरली ये क्या होगा? एम वन टू ये होगा एम टू वन और ये क्या होगा? M two two like that okay ये तो आपको समझ में आ गया होगा। अब अगर हम माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तो वो वन ही आ जाएगा। वन इंटू नाइन करेंगे तो रिज़ल्ट क्या आ जाएगा? फाइनली नाइन निकल के आ रहा है। ठीक है? तो ये आप यहाँ से देख सकते हो, जब आप कोफैक्टर निकालते हो पहले एलिमेंट का, ठीक है? वन वन का जब आपको ए वन वन का जब आप कोफैक्टर निकालते हो तो वो क्या निकल के आ रहा है? That turns out to be nine okay similar pattern पे आप ए वन टू का भी क्या निकाल सकते हो? कोफैक्टर निकाल सकते हो। यहाँ पे आई और जे का वैल्यू क्या आ रहा है? आई का वैल्यू आ रहा है वन और जे का वैल्यू क्या आ रहा है टू। फॉर्मूला क्या है? Minus one raised power i plus j. I का वैल्यू वन प्लस जे का वैल्यू क्या आ रहा है टू और इनटू करेंगे एम वन टू इंटू क्या करेंगे? एम वन टू और एम वन टू का वैल्यू क्या आ रहा है यहाँ पे? माइनस फोर उस माइनस फोर को हम यहाँ पे लिखेंगे। इसको थोड़ा सॉल्व करेंगे तो रिज़ल्ट क्या आ रहा है? फोर आ रहा है। को फैक्टर का कॉन्सेप्ट ऑलरेडी हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा हुआ है दैट इज़ वाई मैं थोड़ा इसको फास्टली आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ।
उसके बाद अगर हम इसको थोड़ा और आगे लेके जाएँगे, क्या यहाँ पे आ रहा है cofactor of A one A two one cofactor of A two one formula क्या है? माइनस वन रेज्ड पावर अब आप देखोगे यहाँ पे आई का वैल्यू क्या आ रहा है? टू और जे का वैल्यू क्या आ रहा है? वन आई का वैल्यू यहाँ पे मैंने लिखा टू प्लस जे का वैल्यू आ रहा है जे का वैल्यू वन और इंटू क्या करेंगे? इंटू करेंगे एम टू वन और एम टू वन का वैल्यू क्या आ जाएगा? That is equal to eight वो हमने ऑलरेडी निकाला हुआ है। इसको सॉल्व करेंगे तो रिज़ल्ट आ रहा है एट के बराबर माइनस एट के बराबर। <clears throat> सिमिलर पैटर्न पे अगर आप देखोगे, यहाँ पे cofactor of A two two का अगर आप निकालोगे तो फॉर्मूला क्या है? Minus one raised power i plus j i का भी वैल्यू टू और जे का भी वैल्यू टू तो वो मैंने यहाँ पे लिखा आई प्लस जे का वैल्यू टू प्लस टू और इंटू क्या आ जाएगा? M two two M two two का वैल्यू क्या आ रहा है? माइनस सेवन तो उसको हमने यहाँ पे लिख दिया। इसको थोड़ा सॉल्व करेंगे तो रिज़ल्ट क्या आ रहा है? Result turns out to be seven okay ये तो हमने कोफैक्टर्स निकाले। अब हम इन कोफैक्टर्स का क्या बनाएँगे? एक मैट्रिक्स बनाएँगे, ठीक है? अब हम इन कोफैक्टर्स का क्या बनाएँगे? एक मैट्रिक्स बनाएँगे, ठीक है? मैट्रिक्स में हमने क्या लिखना होता है? पहले एलिमेंट का कोफैक्टर यहाँ पे आ जाएगा, यानी कि कैपिटल से हम लिखेंगे ए वन वन और उसके बाद हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? ए वन टू ये मैट्रिक्स बन रही है ना टू क्रॉस टू मैट्रिक्स बन जाएगी again because given matrix is two cross two यहाँ पे क्या आ जाएगा? यहाँ पे आ जाएगा ए टू वन और यहाँ पे क्या आ जाएगा? Here we will have A two two ये क्या बन रही है? ये कोफैक्टर्स की मैट्रिक्स बन रही है, ठीक है? अब हम यहाँ पे इसके वैल्यूज़ सब्स्टिट्यूट करेंगे। वैल्यूज़ अगर आप यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करोगे तो होगा क्या? ए वन वन का value cofactor of A one one जिसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? कैपिटल ए वन वन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो वो किसके बराबर आ रहा है? वो नाइन के बराबर आ रहा है। तो यहाँ पे ए वन वन का वैल्यू क्या आ जाएगा? नाइन और ए वन टू का वैल्यू क्या आ रहा है? ए वन टू का वैल्यू आ रहा है four similarly A two one का वैल्यू क्या आ रहा है? ए टू वन का वैल्यू आ रहा है minus eight okay minus eight similarly A two two का वैल्यू क्या आ रहा है? ए टू टू का वैल्यू आ रहा है माइनस सेवन उसको हम यहाँ पे लिखेंगे माइनस सेवन सो ये क्या बन रही है? ये बन रही है कोफैक्टर्स की मैट्रिक्स ओके ये क्या बन रही है? मैट्रिक्स ऑफ़ कोफैक्टर्स अब अगर हमें इसका ADJOINT निकालना है तो जो भी कोफैक्टर मैट्रिक्स होगी, हमें इसको क्या करना पड़ेगा? ट्रांसपोज करना पड़ेगा। ठीक है? तो जब हम इसका ट्रांसपोज करेंगे, ट्रांसपोज का मतलब क्या होता है? रोज एंड कॉलम्स को हम आपस में इंटरचेंज करेंगे। तो वो कैसे हम कर सकते हैं? लाइक like दिस जो यहाँ पे पहला रो आ रहा है, पहले रो को हम क्या बनाएँगे? पहला कॉलम बनाएँगे। तो इसको हम यहाँ पे पहला कॉलम बनाएँगे, यहाँ पे आ जाएगा नाइन, यहाँ पे आ जाएगा फोर। यहाँ पे जो दूसरा कॉलम आ, दूसरा रो आ रहा है, ठीक है, दूसरे रो को हम क्या बनाएँगे? दूसरा कॉलम बनाएँगे। यहाँ पे आ जाएगा माइनस एट और यहाँ पे क्या आ जाएगा? माइनस सेवन आ जाएगा। तो इस तरीके से जो ये रिज़ल्ट निकल के आ रहा है ना, this is the adjoint of the given matrix. ये जो मैट्रिक्स यहाँ पे आ रही थी, ये इसका क्या बन रहा है? ये इसका ADJOINT बन रहा है, ठीक है। This is the required adjoint of the given matrix जो कि हमने यहाँ से निकाला था। This is the adjoint of matrix. अगर इस मैट्रिक्स का नाम बी है तो हम यहाँ पे बी ही लिखेंगे, अगर ए होगा तो हम ए ही लिखेंगे, नाम से कोई फर्क नहीं पड़ता है। So this is the required adjoint of the given matrix B. Hopefully आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। इन केस अगर आपको कहीं पे कोई भी डाउट आ रहा है आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिए। I will try to clear your doubts in the next lecture. Okay, आगे बात करते हैं। अब हमने ADJOINT तो निकाला, ADJOINT को निकालने के बाद हमें क्या निकालना होता है? कभी-कभी हम देखो, हम अल्टीमेटली क्या निकाल सकते हैं, INVERSE भी मैट्रिक्स का निकाल सकते हैं। मैंने आपको बताया था INVERSE निकालना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑपरेशन होता है किसी भी मैट्रिक्स का, ठीक है। और INVERSE को निकालने के लिए हम दो मेथड्स का इस्तेमाल करते हैं। एक हो गया जो हमने देखा था एलिमेंट्री ऑपरेशन वाला मेथड, जहाँ पे हमें ऑपरेशंस, बहुत सारे ऑपरेशंस को अप्लाई करना पड़ता था INVERSE_of_a_Matrix को निकालने के लिए, और वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता था, ठीक है। अगर हम वहाँ पे थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स लेते थे, फोर क्रॉस फोर मैट्रिक्स लेते थे, that becomes very much hectic to handle, और उसमें हम INVERSE निकाल सकते हैं, लेकिन that's going to be very much time consuming. That is why हम यहाँ पे क्या करते हैं, दूसरा मेथड भी हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं किसी भी गिवन मैट्रिक्स का INVERSE निकालने के लिए। ओके, तो INVERSE निकालने के लिए हम फॉर्मूला का यूज करते हैं, दैट इज अगर आपको किसी भी मैट्रिक्स का INVERSE निकालना होगा, आप फॉर्मूला यूज करते हो ADJOINT of A divided by determinant of A. ADJOINT अभी अभी हमने निकाला और डिवाइड हम इसको करेंगे किससे, determinant से, और determinant निकालना भी बहुत ही इजी होता है। अब मैं आपको ये भी थोड़ा सा समझाने की कोशिश कर लेता हूं। अभी अभी जो हमारी मैट्रिक्स ADJOINT वाली मैट्रिक्स निकल के आ गई थी फाइनली, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे एक बार फिर से पहले कोफैक्टर मैट्रिक्स लिखूं, कोफैक्टर मैट्रिक्स क्या आ रहा था, वो आ रहा था नाइन, और उसके बाद नेक्स्ट एलिमेंट आ रहा था फोर, उसके बाद नेक्स्ट एलिमेंट आ रहा था माइनस एट, और उसके बाद नेक्स्ट जो एलिमेंट आ रहा था दैट वाज माइनस सेवन। ये थी कोफैक्टर की मैट्रिक्स। उसके बाद ADJOINT अगर हमें निकालना होता था, मैंने आपको क्या बताया था, इसी कोफैक्टर मैट्रिक्स का हम क्या करेंगे, ट्रांसपोज करेंगे, ओके, वो ADJOINT बन जाएगा। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे ADJOINT क्या आ जाएगा, ADJOINT क्या आ रहा था, पहले रो को पहला कॉलम बन जाएगा, बनाएँगे, यहाँ पे नाइन फोर आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा माइनस एट और यहाँ पे आ जाएगा माइनस सेवन। तो ये हमने क्या कर लिया, ये हमने इसका ADJOINT निकाला। अब आपको क्या करना है, जब भी आपको INVERSE निकालना होगा आप क्या करते हो, आप ADJOINT को डिवाइड करते हो किससे, determinant से। और determinant आप कैसे निकाल सकते हो, आप यहाँ पे डायरेक्टली इसका determinant निकाल सकते हो। अब अगर हमें यहाँ पे determinant ऑफ बी निकालना होगा, ठीक है, अगर हमें यहाँ पे determinant ऑफ़ बी निकालना होगा determinant ऑफ़ बी को हम बहुत सारी सिंबल से निकाल सकते हैं। इस तरीके से भी हम इसको लिख सकते हैं। मॉड ऑफ़ बी रिप्रेजेंट करता है determinant ऑफ़ बी को, या आप डीईटी ऑफ़ बी लिख सकते हो, वो भी determinant ऑफ़ बी को क्या करेगा, डिनोट करेगा। ठीक है, अब हम इसको क्या करेंगे, आपस में मल्टीप्लाई, सेवन नाइन हो गया सिक्सटी थ्री, ये माइनस में आ जाएगा क्योंकि साथ में माइनस आ रहा है, और उसके बाद आ जाएगा फॉर्मूला का माइनस, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, फोर एट जार हो गया थर्टी टू, और इसमें भी माइनस आ रहा है तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, माइनस थर्टी टू लिखेंगे। ठीक है, माइनस थर्टी टू हम यहाँ पे लिख देंगे। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आंसर क्या आ जाएगा, the answer will be equal to minus sixty three, minus sixty three, और यहाँ पे माइनस ब्रैकेट का मतलब इंटू, और यहाँ पे फिर से माइनस, माइनस इंटू माइनस क्या बन जाएगा, प्लस बन जाएगा, साथ में आ जाएगा यहाँ पे थर्टी टू। ठीक है, जब आप सिक्सटी थ्री में से प्लस थर्टी टू करोगे तो रिजल्ट क्या आ जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा माइनस थर्टी वन। रिजल्ट क्या आ जाएगा, माइनस थर्टी वन। अब अगर आपको INVERSE निकालना है, अब अगर आपको ए INVERSE निकालना है, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, आप इसको लिखते हो ऐसे ADJOINT ऑफ ए, ओके, आप इसको ऐसे लिखते हो ADJOINT ऑफ ए, जो अभी अभी मैंने आपको फॉर्मूला दिखाई थी, डिवाइड बाय क्या आ जाएगा, डिवाइड बाय आ जाएगा determinant of A, divide by क्या आ जाएगा, determinant ऑफ ए। ओके, अगर मैट्रिक्स का नाम ए होगा तो ए लिखेंगे, अगर मैट्रिक्स का नाम बी होगा तो बी लिखेंगे। ओके, तो यहाँ पे अगर हम इसको थोड़ा और इलाबोरेट करेंगे, हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ one divided by one divided by determinant of A, मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ one divided by determinant of A, और यहाँ पे मैं इसको लिखूंगा into ADJOINT of A. This is same thing, चाहे आप इसको ऐसे लिखोगे या ऐसे लिखोगे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे ADJOINT ऑफ ए। अब आप देखोगे यहाँ पे इस गिवन मैट्रिक्स का, अगर सपोज ये मैट्रिक्स ए आ रही है, इसका हमने determinant भी निकाला और इसका हमने क्या निकाला, इसका हमने ADJOINT भी निकाला। तो यहाँ पे जो ए INVERSE निकल के आ जाएगा, what will be that, A INVERSE यहाँ पे क्या आ जाएगा, one divided by determinant of A. Determinant of A क्या निकल के आ रहा था, थर्टी वन। ठीक है, सपोज अगर हम इस मैट्रिक्स का नाम क्या रखेंगे, ए, ओके, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, डिवाइड बाय आ जाएगा minus thirty one, minus thirty one, और इनटू क्या करेंगे, इनटू करेंगे ADJOINT ऑफ ए, और ADJOINT ऑफ ए यहाँ पे क्या आ रहा था, ADJOINT ऑफ ए ये आ रहा है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे नाइन, उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा माइनस एट, यहाँ पे आ जाएगा फोर, और यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस सेवन। सो ये क्या निकल के आ रहा है, this is our ADJOINT। तो this is the required INVERSE of the given matrix. ये इस मैट्रिक्स का क्या आ रहा है, रिक्वायर्ड INVERSE आ रहा है। ठीक है, ये पॉइंट आप याद रखोगे कैसे आप INVERSE निकाल सकते हो। आपको बस ADJOINT तक याद रखना है, ADJOINT तक आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। उसके बाद INVERSE निकालने के लिए आप, <laughs> आप क्या करते हो, ADJOINT को determinant से डिवाइड करते हो, वो आपका INVERSE बन जाता है। ठीक है, तो होपफुली आपको INVERSE ऑफ अ मैट्रिक्स कैसे निकालते हैं और ADJOINT ऑफ अ मैट्रिक्स कैसे निकालते हैं, इसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा।
आज के लेक्चर में हम बस इतना ही रखेंगे। अब मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take a very good care of yourself. खुदा हाफिज and thanks for watching this lecture.